हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव और इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं node affinity के बारे में। तो दोस्तों देखो, लास्ट वीडियो के अंदर क्या हुआ था सिंपली कि अपन जब भी एक पोड का डेफिनेशन दे रहे थे तो उस डेफिनेशन के अंदर अपन ये चीज़ दे रहे थे कि भाई ये जो पोड है एक इस ऐसे नोड पे जाके शेड्यूल होगा जिसको एक पर्टिकुलर लेबल अटैच था, राइट। एंड अगर वहाँ पे वो लेबल उसको नहीं मिला, राइट, या फिर वो एक जो लेबल अपन ने दिया था पोड के डेफिनेशन में वो लेबल किसी भी नोड पे अटैच नहीं रहा, तो वो जो पोड था वो कहीं पे भी शेड्यूल नहीं होता था, राइट। तो अब node affinity के अंदर अपन क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अपन शेड्यूलिंग दो तरीके से कर सकते हैं, hard and soft, right. Soft मतलब क्या, अपन उसको बोलेंगे कि भाई ट्राई कर कि भाई ये जो ये जो पोड है एक ऐसे नोड पे जाके बैठने वाला है या ऐसे नोड पे जाके क्रिएट होगा जिसको एक पर्टिकुलर लेबल अटैच होना चाहिए। तो Kubernetes का जो शेड्यूलर है वो अपना बेस्ट ट्राई करेगा कि भाई ये जो पोड है पर्टिकुलर उसी नोड पे जाए, बट क्या हो अगर वो वाला लेबल किसी भी नोड को नहीं मिला तो, तो शेड्यूलर उसको एक कोई दूसरे नोड पे शेड्यूल कर देगा, राइट। ये तो हो गया soft soft scheduling I mean. And अभी बात करते हैं हार्ड की। तो हार्ड में फिक्स रहेगा कि भाई ये जो पोड है इस पोड को केवल और केवल उस नोड पे जाके क्रिएट करना है जिस पे ये लेवल अटैच होना ही चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे अपन बात कर रहे हैं लेबल के अंदर, यहाँ पे अपन ऑपरेटर्स दे सकते हैं, लाइक कि भाई जो जो नोड है उसकी साइज स्मॉल, मीडियम, लार्ज, इनमें से कोई एक हो या इनमें से कोई नहीं हो, राइट, एग्जिस्ट करता हो, डज नॉट एग्जिस्ट करता हो। तो चलो करके देख लेते हैं, राइट। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ kubectl get nodes, right, hyphen hyphen show labels। तो आप यहाँ पे देखो, मैंने ये जितने भी हैं अभी केवल ये लेबल अटैच है। मैं क्या करता हूँ, इनमें से वर्कर वन एंड वर्कर टू को लेबल अटैच कर देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अटैच करवा दिया, वर्कर वन है जिसको मैंने ये वाला लेबल अटैच करवा दिया एंड वर्कर टू को मैंने ये वाला लेबल अटैच करवा दिया। अब बात करते हैं कि जो node affinity है वो अपन कैसे डिफाइन कर सकते हैं यामल फाइल के अंदर, vi pod dot yaml, ठीक है। चलो ये कमांड आप लोगों को पता ही होगी, आई होप आप भूले ना हो।
एंड यहाँ पे आप देख सकते हो अफिनिटी, राइट। एंड देखो यहाँ पे prefer during scheduling and ignore during execution, and दूसरा है required during scheduling, ignore during execution, right. चलो इनके बारे में बात करते हैं, बट अपन बात करते हैं अभी सॉफ्ट शेड्यूलिंग के बारे में, ठीक है। तो मैं ये पूरा का पूरा कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मैंने ये जो है ये फाइल लिख ली सिंपली। इसके अंदर मैंने ये एफिनिटी दे दिया, इसके अंदर node affinity and prefer during scheduling and ignore during execution. अगर इसका मतलब आप लोगों को मैं सिंपली बताऊं तो मैं सबसे पहले इसको कॉपी करता हूं and control shift V and इसको चार पार्टों में, चार पार्ट में या दो पार्ट में डिवाइड करता हूं मैं। Prefer during scheduling and ignore during execution, right. Simply क्या कि भाई इसको जो Kubernetes शेड्यूलर का है उसको अपन ये चीज़ बोल रहे हैं कि भाई प्रेफर करना है तेरे को जब भी तू इस पोड को शेड्यूल करे उस टाइम पे कि वो उसको ये, ये जो एक्सप्रेशन जो आपने लिखा है, राइट, कि भाई जो तेरा नोड है उसको जो एक लेबल होना चाहिए साइज़ वाला और उसकी वैल्यू या तो स्मॉल होनी चाहिए, और आप लोग यहाँ पे इस माइनस साइन से समझ ही गए होंगे कि ये जो लिखा हुआ है इसका मतलब ये है कि ये एक एरे में है, तो स्मॉल के बाद में आप लार्ज, एक्स्ट्रा लार्ज जो भी है आप वो सारी की सारी चीज़ दे सकते हो, right. And ignore during execution मतलब क्या, सपोज ये जो पोड है ये असाइन हो गया वर्कर टू को, क्योंकि वर्कर टू को अपन ने जो है लेबल दे रखा है साइज इक्वल टू स्मॉल वाला, बट कल ये पोड शेड्यूल होने के बाद में आप वो लेबल वहाँ से रिमूव कर देते हैं, राइट। अभी जो आपका पोड है वो रनिंग स्टेट में है, तो उस टाइम पे उस चीज़ को भी वो मैच कर सकता है कि भाई कि पोड रनिंग कंडीशन में और उसके बाद में अगर आपने कोई लेबल रिमूव कर दिया तो क्या उसके बाद में भी वो पोड वहाँ पे रन होगा या नहीं होगा। बट ये चीज़ अभी के टाइम पे Kubernetes सपोर्ट नहीं करता है, बट ये चीज़ फ्यूचर प्लान, फ्यूचर में इस चीज़ का प्लान है कि वो एक ऐसा भी एक नया लेके आ जाए, लाइक कि required during scheduling and required during execution. तो अगर आप बाद में कोई लेबल रिमूव भी कर दोगे तो पोड वहाँ से रिमूव हो जाएगा एंड किसी दूसरे नोड पे अगर सेम लेबल अटैच होगा तो वहाँ पे वो चलने लग जाएगा, ठीक है। बट अभी के केस में ये चीज़ सपोर्ट नहीं करता है। चलो पोड क्रिएट करके देख लेते हैं, ठीक है। तो मेरे एरर आई है, मैं देखता हूँ एरर क्या है, अननोन फील्ड मैच एक्सप्रेशन।
तो जो मेरी गलती हुई है वो गलती हुई है यहाँ पे। अभी ट्राई करते हैं, kubectl apply hyphen hyphen dry run pod dot yaml hyphen f pod dot yaml, right, pod created. चलो तो देखते हैं सबसे पहले kubectl get pods। तो मेरे पास अभी कोई भी pod रनिंग नहीं है। kubectl up, apply hyphen f pod dot yaml, तो pod क्रिएट हो गया है। अगर अभी मैं देखूं kubectl get pods hyphen o wide, right, तो ये pod आप देखो वर्कर टू पे क्रिएट हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, kubectl get nodes hyphen hyphen show labels, right. तो यहाँ पे आप देखो मैंने साइज लार्ज और स्मॉल दिया है। मैं वहाँ पे कुछ ऐसा नाम दे देता हूँ जो इन दोनों को ही मैच नहीं करेगा, ठीक है। Vi pod dot yaml। सो मैं यहाँ पे साइज देता हूँ एक्स्ट्रा लार्ज, ठीक है। And kubectl vi pod dot yaml, मेरे को pod का नेम भी चेंज करना है क्योंकि 13 वाला pod ऑलरेडी है, 14। पॉड क्रिएट हो गया। देखते हैं kubectl get pods, right. तो शेड्यूलर ने क्या किया, शेड्यूलर ने खुद का ट्राई किया बेस्ट कि उसको ऐसा लेबल मिले, बट अगर वो लेबल नहीं मिला तो उसने उसको किसी भी एक नोड पे उसको शेड्यूल कर दिया। तो ये जो चीज़ है इसको अपन बोलते हैं सॉफ्ट शेड्यूलिंग, राइट। अब वापस मैं इस पे आता हूँ vi pod dot yaml। तो दोस्तों इस pod dot yaml के अंदर अपन ऑलमोस्ट सारी की सारी चीज़ एक्सप्लेन कर चुके हैं, right. I don't think so कि मुझे ये चीज़ वापस एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है क्योंकि अपन पहले बहुत बार इस चीज़ को यूज कर चुके हैं, राइट। बात करते हैं इस चीज़ की, वेट की, राइट। तो दोस्तों ये जो वेट है इसके बारे में मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा, आप लोग मुझे बताओगे कि गौरव इसका ये यूज़ है एंड शेड्यूलर इसको ऐसे पोड को शेड्यूल करता है, ठीक है। तो यस ये चीज़ आप मुझे बताओ एंड आने वाले वीडियोस में ये चीज़ मैं भी आपको बता दूंगा, मैं इस चीज़ के लिए 100% श्योर हूँ, ठीक है। बट यस मैं चाहता हूँ इस वीडियो के अंदर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, आने वाले ज़रूरी नहीं है कि नेक्स्ट वीडियो में ही मैं इस क्वेश्चन का आंसर दूंगा, बट दे दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में अपन क्या बात करेंगे, अगले वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं required during scheduling and required during नहीं required duringschedulingignoredduringexecution, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।